विश्वामित्र और त्रिशेंकू कोशिक ने भगवान शीव को प्रसंद करने के लिए गुव और तपस्या प्रारंब कर दी उन्हें रिशिवशिष्ट से बदला जो लेना था उन्होंने कई शुक्तिशाली अस्त्र तपस्या के द्वारा प्राप्त किये और पुना री मित्र को चुनैती दी पर इस भार भी उनकी हार होिँ क्रोध में उन्होंने शक्त्री धर्म का परिट्यांकण ब्रम्हरशी बनने का निश्य किया और अधित तपस्या करने पर उन्हें राज अर्शी की उपाधी मिली वह अभी असुन्तुष्ट थे और ब्रह्म हर्शी बनने के लिए अपनी तपस्या जारी रखी उन्हें दिनों तृशंको नामक एक सत्यवादी राजा थे राजा तृशंको की इच्छा दे तब तृशंको रिशी वशिष्ट के पुत्रों के पास अपना अनुरोद ले कर गए वशिष्ट के पुत्रों ने भी उन्हें मना कर दिया तब श्यात तृशंको कोशिक से मिले कोशिक ने अपने शक्ति क्याधार पर तृशंको के लिए एक नया स्वर्ग मनाया किन्तु ऐसा करने में उनकी तब की शक्ती समाथ हो गई।